नमस्कार व्यूअर्स, मेरे साथ इस समय एक्सक्लूसिव बातचीत करने के लिए मौजूद हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख sunil ambekar जी। सुनील जी, आपका अभिनंदन है News18 पर।
जी नमराम
सबसे पहले तो आपको मेरी राम राम।
राम राम।
स-, सबसे पहले मेरा सवाल है कि आपने कई लोगों को निमंत्रण दिया, कई लोग आए, अधिकतर आए, आ रहे हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं आ रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं आप?
पहली बात तो निमंत्रण तीर्थ क्षेत्र ने दिया है और उन्होंने ये जहां तक मैंने समझा है उन्होंने सभी प्रकार के लोगों को बुलाने का प्रयास किया है और मुझे लगता है कि जो लोग, बहुत सारे लोग आ रहे हैं और जो लोग नहीं आ रहे वो भी बाद में आएंगे, क्योंकि बुलावा तो किसी एक व्यक्ति का नहीं है, बुलावा तो राम जी का है।
जी,
तो आज नहीं कल सारे लोग दर्शन करने आएंगे।
दर्शन के लिए तो आएंगे लेकिन प्राण प्रतिष्ठा के लिए नहीं आ रहे। लेकिन कल का कार्यक्रम बड़ा भव्य रहने वाला है, जैसा दिख रहा है। आपने बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज को बुलाया है, अक्षय कुमार, अनुपम खेर, चिरंजीवी, अ, जैकी श्रॉफ, टाइगर श्रॉफ, कौन-कौन आ रहे हैं अगर आप बता पाए तो?
मेरे दृष्टि से तो बहुत सारे संत यहाँ पर आ रहे हैं और अलग-अलग मत संप्रदाय के जो जिनके लाखों अनुयायी हैं और जिनके दिशा दर्शन पर, जिनके कहने पर बहुत सारे लोग चलते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग यहाँ रह रहे, वो भी अपने आप में बहुत बड़े सेलिब्रिटी हैं, जिनके, जिनको केवल पर्दे पर नहीं तो जीवन में लोग उतारते हैं।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और बाकी मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को निमंत्रण गया है, बहुत सारे लोग आएंगे।
आ, आप जी, आपने, आपने बोला कि, अ, काफी सारे, अ, संत आ रहे हैं, महात्मा आ रहे हैं और पंथ समुदाय के लोग आ रहे हैं, तो कौन-कौन पंथ समुदाय के आ रहे हैं अगर आप कोई जानकारी दे पाए तो?
मतलब नहीं जैसे नहीं जैसे शैव, शाक्त, वैष्णव संप्रदाय या आसाम के सत्र के दक्षिण में लिंगायत समाज, बाकी सारे मतलब जितने भी आप नाम ले लो हर प्रदेश के, मतलब पुरातन जो पीठ है, बड़े-बड़े जो मंदिर है से लेकर बिल्कुल सुदूर रहने वाले सारे संत परंपरा, रविदासी परंपरा, रामदासी परंपरा से लेकर सारी परंपराओं के लोग आ रहे हैं।
जी जी,
मतलब
राम अगर आप देखें तो कश्मीर से लेके कन जी, तो कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, फिर इंडोनेशिया तक, आ, और दुनिया के कई देशों तक राम की अवधारणा है, राम को लोग, प्रभु राम को लोग फॉलो करते हैं, उनका स्मरण करते हैं।
रामनामी परंपरा के लोग भी आ रहे हैं।
तो ये जो साढ़े पांच सौ साल बाद हो रहा है, ये कितना भव्य है और इसके मायने क्या है भारत की संस्कृति के हिसाब से आपके अनुसार?
नहीं, इसके बहुत बड़े मायने, क्योंकि ये जो संघर्ष है ये 500 वर्षों से चला। वो संघर्ष इसलिए चला क्योंकि अपने रोज के जीवन में व्यक्ति राम जी के से जीवन से आदर्श लेता है, हर अपने रिश्ते को वो उसकी तरह से उस निभाना चाहता है और उसके लिए निरंतर हर परिवार प्रयास करता है, साधना करता है और उस साधना का ही संदेश हमारे सारे धर्म ग्रंथ, सारे गुरुदेव, सारे मठ मंदिर देते रहते हैं।
जी
और उसी की एक सतत साधना के स्वरूप में लोग राम को आदर्श के रूप में देखते हैं। और इसलिए हमारे जीवन, सांस्कृतिक जीवन के लिए ये राम जी का जो महत्व है बहुत अनूठा है। और इसलिए ऐसे हमारे आराध्य राम जी जो है, उनका भव्य मंदिर उनके जन्म स्थान पर होना, ये अपने आप में एक स्वाभिमान का, गर्व का और अपने आप में एक आत्मविश्वास बढ़ाने वाला प्रसंग है।
दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं कि भगवान राम का मंदिर बन रहा है और ये बड़ा कार्यक्रम हो रहा है, लेकिन आ, आ, काफी आ, सारे विपक्षी दल, मैं पॉलिटिकल पार्टीज का नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन इसको राष्ट्रीय स्वयं स्वयंसेवक संघ का कार्यक्रम कह रहे हैं। उस विषय पर आप क्या कहना चाहते हैं, अगर आप कुछ बोलना चाहें तो?
अच्छा है, कार्यक्रम तीर्थ क्षेत्र का है और तीर्थ क्षेत्र ने तो मुझे लगा कि पार्टी के कार्यक्रम में दूसरे पार्टी के लोगों को नहीं बुलाते, यहाँ तीर्थ क्षेत्र ने सभी पार्टी के लोगों को बुलाया है, तो मुझे लगता है ये अपने आप में बात स्पष्ट करता है कि कार्यक्रम किसका है।
जी जी, लेकिन आ, आ, मैंने कई साधु संतों से पूछा सवाल कि जो लोग नहीं आ रहे उनको आप क्या कहते हैं, तो उन्होंने बोला अंत में तो सबको राम को, अंत में तो सबको राम की शरण में जाना ही पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसा हो गया है कि
मैं तो कहूंगा अंत में नहीं, जीवन के प्रारंभ से जाना पड़ता है।
नहीं तो शुरू में ना भी जाए, अंत में तो जब जब प्राण निकलते हैं तो राम नाम सत्य ही होता है।
नहीं, प्रारंभ में जाए, इसलिए तो मंदिर बनाया जाता है।
जी, लेकिन ये एक इमोशनल मूवमेंट मूवमेंट भी है बहुत सारे लोगों के लिए, खासतौर पर राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के लिए भी। तीस साल पहले, बत्तीस साल पहले जिस आंदोलन की शुरुआत करी और तब शायद किसी ने स्वप्न में भी नहीं सोचा होगा कि इस तरह से ram mandir बनेगा। आज ये स्वप्न संपूर्ण हो रहा है, लोगों की आंखों में अनुराग है।
अनुराग है, किसी के आंखों में मतलब ये आनंद के अश्रु है।
बिल्कुल सही कहा आपने
वास्तव में इसी तरह का एक भाविक क्षण है, भावुक क्षण है। और ये भावुक क्षण इसलिए है क्योंकि हर व्यक्ति इस प्रकार से आंदोलन से जुड़ा रहा। आपने कहा कि ये संघ का आंदोलन नहीं है, ये पूरे आम समाज का सबका आंदोलन है और ये लगातार चलता रहा। मतलब संघ के आने के पहले से 500 वर्षों से ये चलता रहा है और इसी क्रम में हर प्रकार के समाज के लोग इसके जितने भी अभियान के जितने मतलब पड़ाव हुए, हर पड़ाव में सारे लोग इसमें शामिल हुए हैं और यही इसकी विशेषता है। आज जब ये मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का मुख्य पड़ाव है तब भी सारे लोग शामिल है और आने वाले समय में भी इस सारी यात्रा जो चलेगी, जो राम जी के आदर्शों पर भारत की यात्रा होगी, उसमें भी सब लोग शामिल हो जाएंगे।
जी। आखिरी सवाल, क्योंकि आपका समय मैं ज्यादा नहीं लूंगा, क्या आपको लगता है कि जिन लोगों ने न्योता ठुकरा दिया है और जो राम काज के लिए नहीं आ रहे हैं, और जिस तरह से देश की राजनीति में एक बदलाव आया है, उसका एक असर पड़ेगा?
मुझे लगता है कि ये राम जो है भगवान श्री राम, ये सबको एक यूनिफाइंग फैक्टर है, ये सबको जोड़ने वाली ऐसी शक्ति है कि जो समय लग सकता है, क्योंकि जब आंदोलन शुरू हुआ तो बहुत सारे लोग इधर-उधर बात सोचते थे, लेकिन समय के साथ ये कोई किसी के ऊपर थोपने का विषय नहीं है। ये विषय धीरे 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 क्रमशः समझने का है। कोई आज समझेंगे, कोई पहले बहुत समझ गए थे, कोई कल समझेंगे। तो ये मुझे लगता है क्रम चलता रहेगा। यही भारत की यात्रा है, समझने की, समझाने की, फिर समझने की, फिर समझाने की।
जी, और, अ, मेरा बिल्कुल अंतिम सवाल होगा, क्या आपको लगता है कि न्योता जो ठुकरा दिया गया, अब नहीं नहीं मैं इसलिए ये सवाल पूछ रहा हूं, लेकिन न्योता तो ठुकरा दिया गया, मैं न्योता पे नहीं रुक रहा, आगे बढ़ रहा हूं, लेकिन कुछ लोग सनातन को लेकर, हिंदुत्व को लेकर बहुत ही खराब शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
आप न्योते पर ही रुके हैं। <laughs>
मैं तमिलनाडु से उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं, दक्षिण से उत्तर भारत की बात कर रहा हूं।
नहीं, मुझे लगता है कि मैंने जैसे कहा कि, अ, सनातन शब्द का ही अर्थ होता है सनातन कि जो सतत चल रहा है और जिसमें से कई प्रवाह बनते हैं, कई प्रवाह मिलते हैं और एक सतत उसमें उसका एक प्रकटीकरण होता रहता है।
जी,
तो मुझे लगता है कि वो मतलब एक तरीके से हवा में तीर मार रहे हैं। मतलब सनातन तो एक ऐसी धारा है कि जिसको न जिसको न कोई रोक सकता है, न जो कोई टोक सकता है, वो तो चलती रहेगी।
लेकिन गा-, लेकिन गा-, बीमारियों का नाम दिया गया, मतलब स्टालिन ने दिया,
मतलब नहीं, वो ऐसा है कि अपने आप ऐसा है, मैं सबको यही कहता हूं कि समाज, ये समाज जो है वो अपने आप समझता है और अपने आप आने वाले समय के लिए चलता है। मुझे लगता है कि पॉलिटिक्स को पॉलिटिक्स तक ही सीमित रखना चाहिए, उसको जीवन के हर क्षेत्र में हाथ नहीं डालना चाहिए।
लेकिन जो लोग हिंदुत्व, जो, जो लोग हिंदू धर्म को धोखा कह रहे हैं उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
मुझे लगता है ये प्रश्न बहुत ही अनावश्यक है। आज राम जी के प्राण प्रतिष्ठा का प्रसंग है और इस समय पूरा देश भारत भक्तिमय हो गया है और कोई इधर-उधर की बात न कर रहा है, न सुन रहा है, न सुनना चाहता है। ये चर्चाएँ हमेशा होती है, होती रहेगी। आज तो मुझे लगता है बस राम जी की चर्चा करनी चाहिए।
बिल्कुल आपने सही कहा कि आज तो केवल राम जी की चर्चा करनी चाहिए और इसी के साथ मैं अंत करता हूं। लेकिन एक सवाल आपसे मेरा पर्सनल नोट पर है, अगली किताब कब लिख रहे हैं आप?
<laughs> लिखेंगे, समय मिलेगा तब।
जी बहुत बहुत शुक्रिया सुनील जी, आप यहां पर आए, आपका बहुत बहुत अभिनंदन।
धन्यवाद, धन्यवाद।
जोरदार तालियों के साथ अभिवादन करिए sunil ambekar जी का।
नमस्ते।
जय सिया राम।
जय सिया राम।